ये बॉम्बे भगवान भरोसे है, ये इकोनॉमिक स्टेट भगवान भरोसे है। ये जो पुलिस अधिकारी और ये मिलकर के जो साजिशें कर रहे हैं, इनका ना देश की सुरक्षा के ऊपर ध्यान है, ना नार्को टेररिज्म के ऊपर ध्यान है। सिर्फ मंत्रियों के हुक्म मानना गलत हो या कितने भी गलत हो, याद रखना अगर बॉम्बे कमजोर हो जाएगा, महाराष्ट्र कमजोर हो जाएगा, वो छत्रपति शिवाजी महाराज की, संभाजी महाराज की धरती अगर कमजोर हो गई तो पूरी भारत। बाला साहब ठाकरे एक महान योद्धा थे, चौहान साहब होंगे शिवसेना के, हमें उससे कोई लेना देना नहीं, महान योद्धा थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर आत्मा रूह रोज देखती होगी, रोती होगी, तड़पती होगी।
नार्को टेररिज्म के लेके हमारे साथ मनिंदर सिंह बिट्टा जी रहेंगे, जो कि आतंकवाद विरोधी मोर्चा के चेयरमैन है। नार्को टेररिज्म कैसे मुंबई को निगलने पर हावी है, इसकी विस्तार से चर्चा करेंगे।
नार्को टेररिज्म का जाल अफगानिस्तान सहित पूरी दुनिया में फैला हुआ है। अकेले अफगानिस्तान में सालाना 5000 से 6000 टन अफीम की पैदावार होती है। देश में हर साल करीब 10 लाख करोड़ रुपए का कारोबार होता है। अधिकतर कारोबार आतंकी गतिविधियों में शामिल होते हैं। नार्को टेररिज्म में मरने वालों की संख्या में 60 फीसद तक बढ़ोतरी हुई है।
तो चर्चा का प्रारंभ करते हैं। हमारे साथ अतिथि जुड़ चुके हैं, बात करेंगे, साथ में ग्राफिक भी हम आपको दिखाते रहेंगे कि कैसे नार्को टेररिज्म महाराष्ट्र को शिकंजे में लेने पे तुला हुआ है। हमारे साथ मैं स्वागत करता हूं मनिंदर सिंह बिट्टा जी, आपका स्वागत है। आप अध्यक्ष है आतंकवाद विरोधी मोर्चा के। दूसरी चेयर जो हमने खाली रखी है, ये महाराष्ट्र के मंत्री है, महाराष्ट्र सरकार के नवाब मलिक, जिन्होंने आज बिट्टा जी के आमने सामने बात करनी थी और नार्को टेररिज्म पर इस चर्चा में सहभागी होना था, लेकिन अभी भी एक कुर्सी खाली है। इसका मतलब मंत्री जी नवाब मलिक नहीं आए हैं।
वंदे मातरम। पहले तो मैं पंजाब से शुरू करता हूं।
हम्म।
पहले पाकिस्तान आईएसआई ने पंजाब को हिंदुस्तान से तोड़ने के लिए, खालिस्तान बनाने के लिए एक बंदूक, गोली, रॉकेट लॉन्चर का टेररिज्म शुरू किया। उस टेररिज्म के दौरान छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ, जिसमें उन्नीस हजार सिर्फ सिर्फ हमारे हिंदू भाइयों का कत्लेआम किया गया। ट्रेनों से निकाला जाता था, सिख भाइयों को छोड़ा जाता था, हिंदू भाइयों को गोलियों का निशाना बना दिया जाता था। सारी पॉलिटिकल पार्टियों ने पंजाब के अंदर मौत का कफन बांध के लड़ाई लड़ी। हम सबने शरीरों पे बम खाए, गोलियां खाई, आतंकवाद को समाप्त किया। जब पाकिस्तान हार गया और अब पाकिस्तान ने क्या किया कि बंदूकों और गोलियों से तो हम कुछ नहीं कर पाए। सबसे बड़ा बुरा कर्म किया कि नार्को टेररिज्म पंजाब के अंदर फैलाने की कोशिश की। आपने एक पिक्चर देखी होगी पंजाब के ऊपर, जिस पिक्चर का नाम था नार्को टेररिज्म और पिक्चर का नाम था उड़ता पंजाब। हर घर, हर गली, हर बाजार, उसके अंदर नशेड़ियों का भर दिया, सब नशा करने वाले हैं और पंजाब की धरती को बदनाम करके रख दिया पाकिस्तान ने। और अभी तक हम वो नार्को टेररिज्म को कंट्रोल नहीं कर पाए। कई सरकारें आई, कई चलेगी, कई आएँगी, कई चली जाएँगी, पर पंजाब की जवानी तबाह हो गई। पंजाब का किसान, पंजाब का आम व्यक्ति को अपना घर बेच रहा है, को अपनी जमीनें बेच रहा है, थोड़ी थोड़ी जमीनें, और बेच करके अपने बेटी और बेटियों को कनाडा, अमेरिका, विदेशों में भेज रहे हैं कि कहीं हमारे बच्चों को नार्को टेररिज्म की आदत ना पड़ जाए, जिस तरीके से हम महाराष्ट्र के हालात को देख रहे हैं। गुरु गोविंद सिंह महाराज की वो महान धरती, शहीद आजम भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव की महान धरती, जलियांवाला बाग के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों की महान धरती क्या बना दिया, नशेड़ी बना दिए इस पाकिस्तान आईएसआई ने। और अब वो छत्रपति शिवाजी महाराज और उनके साहबजादे संभाजी महाराज, जिनके ऊपर अत्याचार हुए, नाखून काटे गए, बाल को काटा, उंगलियाँ काटी, एक महीने तक उस बहादुर योद्धे के साहबजादे को, बेटे को, उसको तड़पाया गया। और उसके बाद उनकी कुर्बानियों के बाद ये मजबूत हिंदुस्तान बना। ये कुछ छत्रपति शिवाजी महाराज की इन्होंने विरासत ले रखी है वहाँ के कुछ लोगों ने। छत्रपति शिवाजी महाराज दुनिया में बैठे हुए, संभाजी महाराज दुनिया में बैठे हुए हर हिंदुस्तानी, हर हिंदू, हर सिख इस धर्म का इनको, इनके आगे सिर झुकाता है। और उस धरती को इन्होंने क्या बना दिया, नशेड़ियों की धरती बना दी, जिस तरीके से पंजाब में बनाई। पंजाब में तो हम ठीक नहीं कर पाए, अब रोज बहस देख रहे हैं हम पॉलिटिकल लोगों की, तू तू मैं मैं देख रहे हैं। नार्को टेररिज्म कहाँ गया, कहाँ गया नार्को टेररिज्म? नार्को टेररिज्म खत्म हो गया और नेताओं की बहस हो गई। अरे माँ बाप अपने बच्चों को अपने खून पसीने की कमाई से मेहनत मजदूरी करके, बड़ा हो या छोटा हो, बच्चों को पढ़ाते लिखाते, और 18-19 साल की उम्र में बच्चा जब स्टूडेंट बनता है स्कूल कॉलेज का, तो अब नशेड़ी बनेगा, अब नार्को टेररिज्म का शिकार होगा। हम है कौन पॉलिटिशियन? कौन है हम पॉलिटिशियन? हम समाज के आदर्श हैं, हम समाज को नई दिशा देंगे। आजादी से पहले भी पॉलिटिशियन थे, सरदार पटेल जी भी पॉलिटिशियन थे, लाल बहादुर शास्त्री भी पॉलिटिशियन थे, और आज हम भी पॉलिटिशियन हैं। हम जो वहां पे जो एक अधिकारी वानखेडे जिसने नार्को टेररिज्म के ऊपर क्रांति की तरह कंट्रोल करने की कोशिश की, आज सारी सरकार, सारे मंत्री लोग उसके पीछे पड़ गए। क्यों? क्यों पीछे पड़े? क्योंकि दाऊद इब्राहिम, जिसका नाम कभी आपने पिछले कई सालों से सुना नहीं, रात दिन तड़पता है कहीं मुझे गोली ना हिंदुस्तान की तरफ से लग जाए। अब पाकिस्तान ने क्या किया? दाऊद इब्राहिम को आगे करके, उनके गुर्गों को आगे करके, अब बॉम्बे हिंदुस्तान का इकोनॉमिक स्टेट, उसके अंदर नार्को टेररिज्म फैलाने की कोशिश की, और हमारे वहां के मंत्री लोग और उसके बाद फैलाते क्या कहते, पॉलिटिकल टेररिज्म, राजनीतिक गुलामी, अधिकारियों के ऊपर प्रेशर डालते हैं कि इन वानखेडे को पकड़ो और इसकी इंटेरोगेशन करो, ताकि ये मेंटली टॉर्चर करो, इसको डिस्टर्ब करो, ताकि इनकी जो इंक्वायरी है, जो दाऊद इब्राहिम के गुर्दे हैं, कहां से नार्को टेररिज्म आया, वो वहीं समाप्त हो जाए और नेताओं की जो धंधा पानी बंद हो जाए और इनके नाम आने बंद हो जाएं। क्या ये छत्रपति शिवाजी महाराज की धरती मेरे आदर्श हैं। मैं जब भी एयरपोर्ट से उतरता हूं, सबसे पहले सिर झुकाकर से छत्रपति शिवाजी महाराज के आगे सिर झुकाता हूं। ये छत्रपति शिवाजी महाराज की अगर आत्मा रूह रोज देखती होगी, रोती होगी, तड़पती होगी, जिस राष्ट्र के लिए, जिस महाराष्ट्र के लोगों के लिए मैंने कुर्बानी दी, मेरे बच्चे ने जिनके नाखून काट दिए गए एक महीने तक, उनके ऊपर जुल्म किए गए संभाजी महाराज के, उनकी रोती होगी, तड़पती होगी। बाला साहब ठाकरे एक महान योद्धा थे, चौहान साहब होंगे शिवसेना के, हमें उससे को लेना देना नहीं, महान योद्धा थे और उनके सामने एक शब्द जब निकलता था तो पाकिस्तान भी डहल जाता था।
बिल्कुल बिल्कुल।
आतंकवादी वो बाला साहब ठाकरे के नाम के ऊपर डरते थे। आज बाला साहब ठाकरे की अगर रूह ऊपर देखती होगी, रोती नहीं होगी कि ये मैं छोड़ के गया था अपनी विरासत को, ये विरासत को छोड़ा था, इस विरासत का इन्होंने क्या हाल करके रख दिया। आज बाला साहब ठाकरे की रूह रोती होगी। मैं उनका बहुत सत्कार करता हूं और जब भी महाराष्ट्र की धरती पे आता हूं, मेरी स्पीच शुरू होती है छत्रपति शिवाजी महाराज, संभाजी महाराज, और आखिर में खत्म होती है बाला साहब ठाकरे के आगे सिर झुकाते हुए। इन्होंने क्या किया? चौहान साहब, इन्होंने महाराष्ट्र को अपनी सबने विरासत समझ लिया।
बिल्कुल।
बस हम ही है सब कुछ, हम ही है सब कुछ, जो करेंगे वही करेंगे।
हम्म।
कहाँ है आईपीएस ऑफिसर? कहाँ है आईएएस ऑफिसर? लाइए उनको सामने। इंडियन पुलिस सर्विस को छोटा सा रैंक होता है, बहुत बड़ा रैंक आईएएस ऑफिसर, जिनको आज़ादी होती है, गलत फैसला को सही गलत जो भी करना है। मैं भी मंत्री रहा पंजाब का, हमारे आईपीएस आईएएस ऑफिसर इतने हमारे साथ काम किया, एक बार कह देते थे साहब ये काम देश हित के खिलाफ है, हम कभी उनके सामने नहीं बोलते थे। और वहाँ के आईपीएस ऑफिसर बॉम्बे के अंदर गुलाम बन के बैठे ऐसे राजनीतिक लोगों के, कौन बचाएगा, कौन बचाएगा बॉम्बे को? आज महसूस होता है छब्बीस ग्यारह की घटना ऐसे नहीं हुई थी। मैंने छह महीने पहले छब्बीस ग्यारह की घटना से पहले चौहान साहब कह दिया था करनाल के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि समुंदर के ज़रिए टेररिज्म आएगा, पर यह नहीं कहा था कि बॉम्बे में आएगा या गुजरात में आएगा।
बिल्कुल।
और आया पॉलिटिकल टेररिज्म के देखते हुए यहाँ एक टेररिज्म आया, बंदूकों गोलियों का, जो पूरी दुनिया में दहशत फैला दी, पूरी दुनिया के लोगों को शहीद कर दिया। क्यों किया? क्योंकि हमारी सुरक्षा व्यवस्था, इकोनॉमिक स्टेट बॉम्बे जहाँ से हिंदुस्तान चलता है, वो कमज़ोर थी। हमने प्रशासन को मज़बूत नहीं किया, हमने बॉम्बे की सुरक्षा को मज़बूत नहीं किया, हमने वो हथियार नहीं रखे जो आतंकवादियों का मुकाबला कर पाए, और हमारे कई सौ लोगों को शहीद करके करकरे जैसे, ओबले जैसे कई लोगों को शहीद करके वो चले गए। ये उसके बाद क्या सबक सीखा हमने पॉलिटिशियनों ने? पूछना चाहता हूँ क्या सबक सीखा? देखता हूँ इनको रोज चैनलों में बोलते हुए देखता हूँ, अरे इनको कहता हूँ शर्म कीजिए थोड़ी सी, बाला साहब ठाकरे की इज़्ज़त का ध्यान दीजिए, बाला साहब ठाकरे की सोच, उनकी रूह आपको बुरा कहती होगी कि मेरी कुर्बानियों के बाद, मेरी इतनी मेहनत के बाद इन्होंने कुर्सी सत्ता के लालच में क्या हालत कर दी बॉम्बे के अंदर। अरे आपके ऊपर अगर इल्ज़ाम है तो आप जाइए, खुल के जाइए। मेरे ऊपर, आपके ऊपर अगर इल्ज़ाम हो, हम खुल के जाएँगे। आइए हमारी कीजिए इंटरोगेशन, अगर हमारे पे इल्ज़ाम है। आप छुपाने की कोशिश क्यों करते हैं? आप पॉलिटिकल टेररिज्म क्यों फैलाते हैं? आप नार्को टेररिज्म क्यों फैलाते हैं? क्यों पुलिस का गलत इस्तेमाल करते हैं? और उन आईपीएस अधिकारियों को खास तौर पे मैं कहना चाहूँगा, अपनी जमीर को मत भेजिए। पंजाब का था ना केपीएस गिल जोधा और बॉम्बे का वो रिबेरो जो पंजाब में डीजीपी रहा, बॉम्बे का पुलिस कमिश्नर, उसके इतिहास को याद कीजिए। जर्नैल थे, गलत को गलत कहना चाहते थे। आज दिल्ली का है ना अस्थाना, नया पुलिस कमिश्नर असूलों के ऊपर चलता है। किसी पॉलिटिशियन की गलत है तो वो गलत है। आपने पुलिस को ऐसा बना दिया, क्या आप चाहते हैं दोबारा छब्बीस ग्यारह जैसा की घटना हो? क्या आप चाहते हैं दोबारा महाराष्ट्र के अंदर, बॉम्बे के अंदर फिर टेररिज्म आए? उनको मौका देते हैं। आईएसआई तैयार खड़ी है पंजाब के अंदर, कश्मीर के अंदर, बॉम्बे के अंदर तैयार खड़ी है नार्को टेररिज्म के थ्रू। नार्को टेररिज्म क्या होता है? जितना भी बेचा जाएगा ड्रग।
बिल्कुल बिल्कुल। बिट्टा जी, मैं थोड़ा आपसे यह समझना चाहता हूं कि जैसे पंजाब को निशाना बनाया गया, महाराष्ट्र को बनाया गया, हम समझते हैं, लेकिन लोग नहीं समझते कि ये कोई निशाना है। उनको तो लगता है कि कैजुअली चल रहा है, जैसे आ, कोई बिजनेस बढ़ता है वैसे ये भी बढ़ रहा होगा। तो लोग इसकी गंभीरता या उसका बुरा से बुरा परिणाम नहीं समझते। तो महाराष्ट्र की जनता को, खास करके ये मुंबई, पुणे, नासिक जो बड़े शहर है महाराष्ट्र के, वहां पर इसका बहुत बड़ा फैला हुआ है। मुंबई के तो गली गली में मिल रहा है ऐसा कह रहे हैं। और ऐसे में उन लोगों को आने वाले खतरे से कैसे आप आगाह करेंगे कि क्या होगा?
पहले तो मुझे ये बताओ, ये क्या नाम था जिसने रिलायंस के अंबानी जी के बाद बम रखवाया था, उसका नाम मुझे याद नहीं, को पुलिस इंस्पेक्टर था जिसको निकाल दिया, वाजे।
वाजे वाजे सचिन वाजे।
मुझे एक चीज बताओ, वाजे देशमुख और पुलिस कमिश्नर का खास आदमी और रिलायंस की वो कंपनी का मालिक जो हिंदुस्तान को इकोनॉमिक पॉलिसी देता है, अरे उसके घर में आरडीएक्स लगा देते हैं। मेरे ऊपर भी कार बम कई बार चले, सत्तर लोग शहीद हुए। अरे उस व्यक्ति के आगे कार बम लगा दिया जाता है और यही धमकी दी जाती है पैसा वसूलने के लिए। वो इंडस्ट्रिस्ट जो हजारों लोगों को रोजगार देता है, और वाजे इन्हीं का आदमी जिसको नौकरी से निकाल दिया गया, चौहान साहब, उसको नौकरी से वापस लेके अब उसको आगे करके वसूली की जाती है। कहां है सरकारें, कहां है एजेंसी, कहां है सीबीआई, कहां है इंटेरोगेशन एजेंसियां? और बड़ी हैरानगी की बात, नार्को टेररिज्म की तो चौहान साहब आपने बात कर ली, मैं तो पहली बार देख रहा हूं महाराष्ट्र का होम मिनिस्टर भी भागा हुआ अब पकड़ा गया, महाराष्ट्र का पुलिस कमिश्नर भी भागा गया, और वाजे जेल में इंटेरोगेशन में।
जेल में है। हम्म।
अरे जिस स्टेट का होम मिनिस्टर, जिस स्टेट का पुलिस कमिश्नर जिनके हाथ में हमारी ज़िंदगी मौत के फैसले हैं। मैं हूँ ना, मैं पूरे देश में घूमता हूँ, पर जब बॉम्बे जाता हूँ, मौत का कफन बाँध के जाता हूँ। अभी कश्मीर में गया, श्रीनगर में, अभी जम्मू में गया शहीद परिवारों के, मौत का कफन बाँध के गए, सबको पता आ रहे चैलेंज करके आया, मैं सेफ़ था, पर जब बॉम्बे में जाता हूँ, मैं सेफ़ ही नहीं हूँ। कोई भी मुझे मार सकता है जेड प्लस सुरक्षा में। ये आज की बात नहीं, कई सालों की बात। और कोई इनको लेटर डालो तो कहाँ लेटर को, एप्लीकेशन को, कहाँ कंप्लेंट को डाल देते हैं, कोई इनके ऊपर सेंटर का असर नहीं, कोई होम सेक्रेटरी का असर नहीं, कोई एजेंसियों का इनके ऊपर असर नहीं।
हम्म।
अरे ज़िंदगी मौत के फैसले ऐसे होंगे क्या? वहाँ दुनिया के एम्बेसडर हैं, वहाँ कई और वीवीआईपी आते हैं जिनकी जिंदगियों को खतरा है,
अर्थ की नगरी है, देश की इकोनॉमिकल कैपिटल है।
तो फिर कैसे बचाओगे?
हम्म।
होम मिनिस्टर, अब होम मिनिस्टर हमारी ज़िंदगी मौत के फैसले करेगा क्या? ऐसा पुलिस कमिश्नर हमारी ज़िंदगी मौत के? अब मैं आपके टीवी में बोल रहा हूँ, इनको पता चल जाए या कल को कह रहे थोड़ी ढिलाई कर दो, गोलियों और बंबों से हमारे जवानों को हम उड़ा दें, उसका जिम्मेदार कौन है? रिलायंस कंपनी तो आपके सामने है, मुकेश अंबानी तो आपके सामने है, वाजे भी आपके सामने है। अभी मैं गया कुछ समय पहले, ये गुजरात फ़ंक्शन, ये मेरा बॉम्बे के बॉर्डर पे फ़ंक्शन, मेरे सीआईएसएफ के जवान मुझे छोड़ के चले गए, एयरपोर्ट पे जाना था, और उसके बाद कोई व्यक्ति नहीं, पहली बार ऐसा हुआ। क्यों? क्योंकि इनको रगड़ता हूँ मैं और इनको रगड़ूँगा, और अगर कभी किसी के ऊपर हमारे पे बात आती तो यही लोग उसके जिम्मेदार होंगे। कहां है पुलिस अधिकारी? मैं कहता हूँ ये पॉलिटिशियन को छोड़िए, वहाँ के पुलिस अधिकारियों को मेरे सामने लाइए, मैं उनको बताऊँ, अरे आप इंडियन पुलिस सर्विस, आपने मौत का कफन बांधा है, आपने राष्ट्र की शपथ ली है। मिस्टर रबैरो ने भी शपथ ली थी, रबैरो ने पंजाब के अंदर टेररिज्म को ठीक किया, केपीएस गिल ने टेररिज्म को ठीक किया, पॉलिटिशियन को गलत था तो गलत कहा, हमें भी गलत थे तो कहते थे हम गलत थे। अरे अधिकारी साहिबान, होश कीजिए, आँखें खोलिए, ये पॉलिटिकल टेररिज्म, ये राजनीतिक गुलामी, ये इकोनॉमिक स्टेट को बर्बाद कर देगी। छब्बीस ग्यारह की घटना हुई थी ना, तीन साल तक पूरे हिंदुस्तान के ऊपर इसका असर पड़ा। जयपुर के अंदर मैं किसी होटल में रुका, कोई भीड़ नहीं थी। मैं कहा क्या हुआ? कहने छब्बीस ग्यारह की घटना, पंजाब में छब्बीस ग्यारह की घटना, दिल्ली के अंदर छब्बीस छब्बीस ग्यारह की घटना ने पूरी इकोनॉमिक पॉलिसी को तहस नहस कर दिया। और हम राजनीतिक लोग वहाँ मज़े ले रहे हैं, हमें जिंदगियों का फ़िक्र नहीं। वहाँ बड़ी बड़ी फ़िल्म इंडस्ट्री के लोग रहते हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैन रहते हैं, क्या किसी के ऊपर भी वाजे को लेकर कार बम लगा करके डरा दोगे और वो आपको पैसा दे देगा? ये हालत है। हिंदुस्तान के अंदर पहली बार सुना होम मिनिस्टर महाराष्ट्र का पुलिस पकड़ के ले जा रही है, और हमारे सब लोगों की, आप लोगों की जिंदगियाँ उनके हाथ में। किसी को अधिकारी को ऐसे लगाएँगे, अरे इनको थोड़ी देर खाली छोड़ दो, हो गया काम। कई बार मेरे साथ ऐसा हुआ, गरबारे क्लब में सुबह पाँच पाँच गाड़ियाँ, रात को कोई आदमी नहीं, आदमी चले गए रात को, पुलिस वाले ही चले गए, कंप्लेंट कर करके थक गए, कोई सुनने वाला नहीं। क्या कहोगे इसको?
ये बहुत गंभीर बात बता रहे हैं।
इसको नहीं नहीं
मैं दर्शकों को बता दूँ कि Bitta ji Z plus security cover personality है और खलिस्तानियों के विरुद्ध लड़ने के कारण इनके ऊपर ये एकमात्र जीवित व्यक्ति है जिनके ऊपर इतने हमले हुए, आज इनके शरीर में हड्डियाँ कम और स्टील के रॉड ज्यादा है, लेकिन ऐसा व्यक्ति उस राज्य में जाने के बाद अगर उसको सुरक्षा नहीं दी जाती तो फिर क्या?
चौदह बार ना ना नहीं, अरे मैं, अरे इनको तकलीफ, अरे इनको तकलीफ होगी। क्या नाम है जब बड़ा बोलता है पत्रकार सामना का, बड़ा बोलता है, बहुत बोलता है, कभी लाओ सामने, ये कहता है ना कुछ महाराष्ट्र का, तेरे बाप का महाराष्ट्र, महाराष्ट्र मेरा है, छत्रपति शिवाजी महाराज मेरे, संभाजी महाराज मेरे, मेरे वो आदर्श हैं, मैं उनके आदर्शों पे चलकर उनके सिर झुकाता हूं। है इनको मैं पूछना चाहता हूं, अरे कम से कम नार्को टेररिज्म के साथ पॉलिटिकल टेररिज्म तो मत फैलाओ आप, आप लोगों की जिंदगियों को बर्बाद तो मत करो आप। मैं श्रीनगर में तो सेफ हूं जहाँ आतंकवाद का गढ़ है, मैं पंजाब में खालिस्तानियों के गढ़ में सेफ हूं, मैं जम्मू में सेफ हूं, पर मैं बॉम्बे में सेफ क्यों नहीं हूं? मैं नासिक की बात नहीं करूँगा, मैं पूना की बात नहीं करूँगा, मैं नागपुर की बात नहीं करूँगा, मैं बॉम्बे इकोनॉमिक स्टेट की बात करूँगा। नासिक सुरक्षा पूरी होती है, हर तरह की होती है। बॉम्बे के अंदर इकोनॉमिक स्टेट कौन आपकी पॉलिसी बनाता है? इनकी गाड़ियाँ देखो, बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ, टूटी हुई गाड़ियाँ, और दो गाड़ियाँ जब आती ना बुलेट प्रूफ तो चीफ मिनिस्टर साहब को चले जाती है। अरे वहाँ भगवत जी भी रहते हैं, वहाँ होम मिनिस्टर भी आते हैं, वहाँ कोई और भी लोग आते हैं दिल्ली से जिनको खतरा है, उनके लिए कुछ नहीं होता, भगवान भरोसे है। नहीं तो मैं चैलेंज करता हूं, मेरे से बहस करा दो, मेरे पास सबूत है। मैं अभी हाई कोर्ट जा रहा हूं इनके खिलाफ, इनके खिलाफ जा रहा हूं कि सुरक्षा का जिन्हों जो लोग बॉम्बे की सुरक्षा ही नहीं कर सकते वो नार्को टेररिज्म को कैसे कंट्रोल करेंगे बताइए,
बिल्कुल बिल्कुल बिट्टा जी, मैं थोड़ा, मैं थोड़ा आपसे यह समझना चाहता हूँ कि माँ-बाप को और समाज के जागरूक नागरिक को कैसे पता चले कि उनके आसपास नार्को टेररिज्म हो रहा है?
कैसे करेंगे बताइए? एक बात आहू चौहान साहब, पॉलिटिशियन क्या होता है? हम समाज के आदर्श हैं।
नहीं, मैं ये समझना चाहता हूँ कि माँ-बाप या समाज का लोग कैसे समझे कि हमारे आसपास हो रहा है।
मैं मैं नहीं नहीं, माँ बाप क्या करेंगे बेचारे? जब हम पॉलिटिशियन लूटपाट पे लग जाएँगे, कमिश्नर को कहेंगे हमें हर महीने की सौ करोड़ की वो ड्रग्स बेचने वाले होटलों के अंदर उसकी धंधे से कमाई करके दो, और वो कमिश्नर कहता है नहीं जी मैं 25 करोड़ दे दूँगा, वो भी भाग जाता है, वो भी भाग जाता है।
हम्म।
इंटेलिजेंस एजेंसियों का काम है, पुलिस का काम है, पॉलिटिशियन का काम है। हम वोट लेते हैं, हम लोगों से वोट लेते हैं, सारी पॉलिटिकल पार्टियों के लोग। मेरा आपसे सवाल है, पंजाब के अंदर हमने भी लड़ाई लड़ी, कांग्रेस बीजेपी ने भी लड़ाई लड़ी, आरएसएस के लोगों को बार बार कैंपों के अंदर शहीद किया गया, क्यों किया गया? हम मौत का कफन बाँध करके बहनों के सुहागों की रक्षा के लिए, बच्चों को यतीम होने से बचाने के लिए गोलियाँ खाई, आरएसएस के, कांग्रेस के, बीजेपी के लोगों ने खाई, हमने ठीक किया। क्या पॉलिटिशियनों की ज़िम्मेदारी सिर्फ़ पैसा कमाना? क्या कमिश्नर को कहना महीने की सौ करोड़ की हमें राशि चाहिए इस ड्रग बेचने वालों से? मेरा सवाल है आपसे माँ बाप क्या करेंगे? माँ बाप का काम है सुबह मेहनत मजदूरी करना, बड़ा बिजनेसमैन हो या छोटा हो, व्यापार करना और अपने बच्चों को पढ़ाना, बच्चों को लिखाना, हमारे देश का नाम ऊँचा करे। तो ये पॉलिटिशियन का क्या मैं ठेकेदार है ये? ये ठेकेदार है क्या? धंधे के ठेकेदार है क्या ये देशमुख जैसे लोग? क्या वाजे जैसे लोग? क्या कमिश्नर जैसे लोग? जो भागा हुआ है, ये ठेकेदार है क्या? इनका धंधा नेताओं को खुश करना? ये पुलिस ऑफिसर की ज़िम्मेदारी क्या है? क्या वहाँ के इंडियन पुलिस सर्विस की ज़िम्मेदारी? लाओ मेरे सामने, इनकी करतूतों को बताऊँ, कितने साल से इनको मैं झेल रहा हूँ। कोई इन पे असर नहीं। इनके, इनको किसी को कत्ल करना है, किसी को मारना है, इशारा अगर ऊपर से हो जाए, ये वाजे जैसे हज़ारों बैठे बॉम्बे के अंदर, दो मिनट के मार देंगे और कह देंगे गोली चला करके दाऊद इब्राहिम ने मार दिया। ये इसको कहते हैं पॉलिटिकल टेररिज्म। इंक्वायरी होती रहे, इंक्वायरी वाकड़े कर रहा है ना, क्या हशर कर दिया उसका, कितना मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है उसकी वाइफ को। और मैं एक चीज बता दूँ, ये आज का हिंदुस्तान है, इन्होंने, इन लोगों ने हिंदुस्तान को समझ रखा है धर्मशाला। ये धर्मशाला नहीं है हिंदुस्तान, ये आज का हिंदुस्तान है। चाइना जैसे छक्के छुड़ा दिए चाइना के, और बांग्लादेश सबके छक्के छुड़ा दिए हिंदुस्तान से, पाकिस्तान थर थर कांपता है। अरे अच्छी राजनीति करो, हमने भी पॉलिटिक्स की है, हमने भी बॉम्बे के अंदर, कई महाराष्ट्र के अंदर हमारे हाथों से गमने, अशोक चौहान मेरे वाइस प्रेसिडेंट थे, मनी ठाकरे मेरे मेरे प्रेसिडेंट थे, अच्छे थे, उन्होंने अच्छा उस वक्त काम किया था। बॉम्बे के अंदर हमें सोचना पड़ेगा, अच्छे पॉलिटिशियनों को लाना पड़ेगा। मैं एक छोटी सी उदाहरण बताता हूं। मैं जब यूथ कांग्रेस का ऑल इंडिया का प्रेसिडेंट था, मैंने बॉम्बे का स्टेट प्रेसिडेंट बनाना था। मेरे पास बनाने के लिए कोई व्यक्ति नहीं, जिसको हाथ लगाऊँ ये दाऊद का आदमी, जिसको हाथ लगाऊँ ये ये दुबई से फलाने का आदमी, जिसको हाथ लगाऊँ ये डाक का स्मगलर। मैं कहा नहीं, नहीं बनाऊँगा। आखिर में किसको बनाया? चरणजीत सिंह सपरा, ईमानदार व्यक्ति, नौजवान था, सरदार था। कहा लोगों ने सरदार बना दिया, पर नहीं, मेरे पास चॉइस ही नहीं थी। मैंने कहा यूथ कांग्रेस चलती चले, नहीं चलती ना चले, ये ड्रग के स्मगलर को नहीं बनाऊँगा। अरे ये लोग, ये लोग ड्रग स्मगलर की मदद करते हैं, ये दाऊद इब्राहिम के गुर्गों की मदद करते हैं, ये बेफजूल रोज बातें करके टाइम को खराब करते हैं। ये ये क्यों नहीं सरकार ऐलान करती कि हम नार्को टेररिज्म को, पंजाब के टेररिज्म को जिस तरीके से हमने खत्म किया, हम एक साल के अंदर बॉम्बे के छत्रपति शिवाजी महाराज, संभाजी महाराज की पवित्र धरती पे नार्को टेररिज्म नहीं फैलने देंगे। ऐलान करें।
बयान देने बड़े आते हैं इनको रोज, चैनलों के अंदर धमकियाँ देनी बड़ी आती हैं। अरे आपको छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम लेने का अधिकार नहीं, आपको संभाजी महाराज वो कुर्बानियों का इतिहास, आपको बाला साहब ठाकरे का नाम लेने का अधिकार नहीं। इन्होंने अपनी विरासत समझ ली। मैं चैलेंज करता हूँ, मैं उनके चरणों में जाता हूँ, मैं उनको उठ के सबसे पहले महाराष्ट्र की गर्म खून से वो लथपथ धरती को नमस्कार करता हूँ। सिख और महाराष्ट्र का इतिहास एक अलग है। औरंगजेब के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी गुरु गोविंद सिंह महाराज ने, जिनको नांदेड़ साहब में आखिरी समय में औरंगजेब के खिलाफ, जालिम के खिलाफ लड़ते लड़ते उनको अमर होना पड़ा और उनके दो साहबजादों को नींव में चुनवा दिया गया। ये हमारा खून का रिश्ता है, ये हमारा नौ मास का रिश्ता महाराष्ट्र और पंजाब सिख और वहां का हिंदू भाई महाराष्ट्र का। छत्रपति शिवाजी महाराज ने भी लड़ाई लड़ी, गुरु गोविंद सिंह की सिख कौम ने भी लड़ाई लड़ी। ये कहते हमारा हक है, महाराष्ट्र हमारा हक है, पंजाब इनका हक है। ये इन्होंने विरासत समझ के रोज लोगों को डराते हैं, रोज लोगों को पॉलिटिकल टेररिज्म के खिलाफ धमकी देते हैं। ये ये कैसे देश चलेगा? इकोनॉमिक स्टेट है, वहां हथियार नहीं लाइए, वहां गाड़ियां नहीं लाइए, वहां सुरक्षा के प्रबंध बड़े करिए, वहां की इंटेलिजेंस एजेंसियों को नार्को टेररिज्म के खिलाफ लगाइए और ऐसे मंत्रियों को साइड में कीजिए। क्यों नहीं करते? मैं तो कहता हूं रबैरो साहब बैठे हैं वहां, रिटायर हो गए, उनको इस एक नार्को टेररिज्म को खत्म करने के लिए कमीशन बना दे। केपीएस गिल जैसे ऐसे कई लोग होंगे वहां के पुलिस के अंदर कर दीजिए। आप पुलिस का, आप प्रशासन का गलत इस्तेमाल करते हैं, आप गुंडागर्दी करते हैं। कितनी देर तक आप गुंडागर्दी करेंगे? गुंडागर्दी ज्यादा देर तक नहीं चलेगी। ये धर्मशाला नहीं है, ये हिंदुस्तान है आज का। अगर कर दिया। महाराष्ट्र अगर कमजोर है, हिंदुस्तान की इकोनॉमिक स्टेट अगर कमजोर है, छब्बीस ग्यारह की घटना के बाद मैंने पूरे देश में घूम के ये देख लिया, जिसको पूछे छब्बीस ग्यारह, छब्बीस ग्यारह, छब्बीस ग्यारह। क्या उसके बाद हमने को सबक सीखा? मैं सुरक्षा को बड़ी गहराई से समझता हूं। राजीव गांधी के ऊपर जब हमला हुआ था, एक महीने पहले कह दिया था। छब्बीस ग्यारह का हमला हुआ, छह महीने पहले कह दिया था समुद्र के जरिए टेररिज्म आएगा। नरेंद्र मोदी जी के ऊपर पटना के अंदर हमला हुआ, अभी उन आतंकवादियों को फांसी हुई। नरेंद्र मोदी जी को मैंने आठ दिन पहले चिट्ठी लिख दी थी, आपके ऊपर हमला होगा। मेरा अनुभव है। और मैं आपको बता दूं, ये बॉम्बे भगवान भरोसे है, ये इकोनॉमिक स्टेट भगवान भरोसे है। ये जो पुलिस अधिकारी और ये मिलकर के जो साजिशें कर रहे हैं, इनका ना देश की सुरक्षा के ऊपर ध्यान है, ना नार्को टेररिज्म के ऊपर ध्यान है। सिर्फ मंत्रियों के हुक्म मानना गलत हो या कितने भी गलत हो, याद रखना अगर बॉम्बे कमजोर हो जाएगा, महाराष्ट्र कमजोर हो जाएगा, वो छत्रपति शिवाजी महाराज की, संभाजी महाराज की धरती अगर कमजोर हो गई तो पूरी भारत मां कमजोर होगी। आज देखा श्रीनगर के अंदर एक गोली चलती सौ चलाते, जवान जवान हमारे शहीद पांच होते, हम उनके बीस बीस मारते। आज देख लीजिए पंजाब के अंदर हमने टेररिज्म को खत्म कर दिया, पर नार्को टेररिज्म हम खत्म नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल विल नहीं है। आपको पता है कि जब भारत माता कमजोर थी, राम जन्मभूमि पे हमला हुआ, रघुनाथ मंदिर पे हमला हुआ, अक्षरधाम पे हमला हुआ, हरमंदर साहब पे उस वक्त हमला हुआ, क्योंकि भारत माता मजबूत ही नहीं थी। कोई कहने को तैयार ही नहीं, वंदे मातरम भारत माता की जय। सरदार है तो किसान बॉर्डर के अंदर नारे लगेंगे, खालिस्तान जिंदाबाद, तिरंगे झंडे का अपमान होगा, मैं सरदार हूं। ये कहने को तैयार नहीं, मैं हिंदुस्तानी हूं, मैं भारतीय हूं, मैं हूं ना आपके सामने, हमेशा कहता हूं, खून से निकली आवाज है, मेरा धर्म भारत मां, मेरी जात वंदे मातरम, मेरा हक हिंदुस्तान है। हमारे बुजुर्गों ने कुर्बानी दी है, हम पहले हिंदुस्तानी, पहले भारतीय, फिर हम सरदार हैं। सबसे बड़ी समस्या है, मैं मुसलमान, मैं फलाना, मैं ढिंगरा, कोई कहने को तैयार नहीं। यही चीज है जो नफरत पैदा करती है। बता दीजिए चौहान साहब, हमारी कौम में से बता दीजिए, जब तिरंगे झंडे का अपमान हुआ कौन बोला मेरे अलावा? ये जो अब बोल रहे हैं, अगला निशाना ये होगा इनकी ऐसी की तैसी। ये आज का हिंदुस्तान है, ये धर्मशाला नहीं है हिंदुस्तान। इनको बता देना चाहते हैं हम, ये गलत फहमी में है। ये शाहीन बाग का दिल्ली हशर देख लिया क्या हुआ था, छोड़ छोड़ के भागे थे। ये पता नहीं गलत तरीके से लोगों को खड़ा करके फिर मंचों के ऊपर भाषण देते हैं। कारण वहां की सरकार कमजोर है, वहां की सुरक्षा व्यवस्था कमजोर है, वहां वोट की खातर, सत्ता की खातर पूरे महाराष्ट्र को बर्बाद किया जा रहा है। मैंने कहा था ना पहले, बाला साहब ठाकरे जी की रूह आज देख के रोती होगी, तड़पती होगी।